SSTP classes में स्वागत है शिक्षक बंधु। अभी अभी प्राप्त जानकारी के आधार पर बिहार सरकार शिक्षा विभाग से पत्र हुआ जारी। प्रेषक के के पाठक भा प्रेसे अपर मुख्य सचिव सेवा में सभी जिला पदाधिकारी बिहार। पटना दिनांक छब्बीस दस दो हज़ार तेईस। विषय बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा घोषित परीक्षा फल के आलोक में विद्यालय अध्यापकों को आवधिक नियुक्ति पत्र दिए जाने के संबंध में संशोधित कार्यक्रम। अधोहस्ताक्षरी का पत्रांक तीन सौ पाँच बटे सी दिनांक तेईस दस दो हज़ार तेईस। महाशय उपरोक्त पत्रांक तीन सौ पाँच बटे सी दिनांक तेईस दस दो हज़ार तेईस द्वारा यह सूचित किया गया था कि दो नवंबर दो हज़ार तेईस को अपराह्न तीन बजे माननीय मुख्यमंत्री द्वारा पच्चीस हजार विद्यालय अध्यापकों को औपधिक औपबंधिक नियुक्ति पत्र दिया जाएगा एवं उन्हें संबोधित किया जाएगा। उसके कार्यक्रम में जो है संशोधन हुआ है। इस क्रम में यह भी सूचित किया गया था कि सभी जिलों से विद्यालय अध्यापकों को गांधी मैदान लाया जाएगा, किंतु अब इस कार्यक्रम में आंशिक संशोधन करते हुए सूचित किया जा रहा है कि दूर दराज के प्रमंडल यथा जैसे पुर्णियां, भागलपुर एवं सहरसा से अध्यापकों को नहीं लाया जाए और वे अपने जिले के ही कार्यक्रम में भाग लेंगे। तदनुसार किस जिले से कितने विद्यालय अध्यापकों को लाया जाएगा उसका संशोधित सूची इस पत्र के साथ अनुगलन क के रूप में दी जा रही है। बहुत ही बड़ी खबर शिक्षक बंधु, कौन कौन जिले के नहीं जाएंगे गांधी मैदान? पटना के गांधी मैदान, पुर्णियां, भागलपुर एवं सहरसा, और जो जाएंगे उसकी सूची नीचे है। यहाँ यह भी अंकित करना है कि पटना, नालंदा एवं वैशाली जिले में जिला स्तरीय कोई कार्यक्रम प्रस्तावित नहीं है, क्योंकि इन तीन जिलों के सभी सफल विद्यालय अध्यापक गांधी मैदान में आएंगे। कहाँ कहाँ के? पटना, नालंदा, वैशाली। शेष जिले अपने अपने जिला मुख्यालय में बृहत पैमाने पर उक्त कार्यक्रम आयोजित करेंगे। इसके अतिरिक्त यह भी उल्लेख करना है कि जिले में हो रहे कार्यक्रम की अध्यक्षता जिले के प्रभार प्रभारी मंत्री द्वारा की जाएगी। साथ ही जिले में हो रहे समारोह में किन किन गणमान्य व्यक्तियों को बुलाया जाएगा, इसके लिए मंत्रिमंडल सचिवालय विभाग को अलग से सूचित संसूचित करेगा। पत्रांक तीन सौ पाँच बटे सी दिनांक तेईस दस दो हज़ार तेईस की अन्य बातें यथावत रहेगी। और साथ ही साथ यह प्रतिलिपि सभी क्षेत्र उपनिदेशक शिक्षा विभाग बिहार, सभी जिला पदाधिकारी बिहार को सूचनार्थ एवं आवश्यक कार्रवाई हेतु प्रेषित। तो कहाँ कहाँ से जाएंगे, किस जिले के संशोधित अनुगलक को देखिए। पटना प्रमंडल के पटना, नालंदा, भोजपुर, बक्सर, रोहतास और साथ ही साथ मगध प्रमंडल जिसमें गया, जहानाबाद, अरवल, औरंगाबाद, नवादा। मुंगेर प्रमंडल शेखपुरा, जमुई, लखीसराय, मुंगेर, बेगूसराय, खगड़िया और साथ ही साथ दरभंगा प्रमंडल, तिरहुत प्रमंडल, दरभंगा में दरभंगा, मधुबनी, समस्तीपुर, और आपका तिरहुत में मुजफ्फरपुर, सीतामढ़ी, शिवहर, पूर्णिया, चम, पूर्वी चंपारण, वैशाली, साथ ही साथ सारण प्रमंडल, सारण, गोपालगंज, सिवान। ये कैसा लगा वीडियो कमेंट में ज़रूर बतावे शिक्षक बंधु। बहुत बहुत धन्यवाद।